नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM Vision में। आज की इस वीडियो में हम लोग class 12 Hindi Elective के अभिव्यक्ति और माध्यम के टॉप 50 एमसीक्यू प्रश्नों को देखेंगे बच्चों, जो आपके बोर्ड एग्जाम में आने की ज्यादा से ज्यादा संभावना है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा। साथ ही साथ इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, उसमें हम लोगों ने टॉप 50 आपके बुक से जो प्रश्न आ रहे हैं प्यारे बच्चों उसको डिस्कस किया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। अगर डिस्क्रिप्शन में लिंक ना मिले आपको तो आप चैनल पे विजिट करें, वहां पे आपको यह वीडियो मिल जाएगा और उस वीडियो को भी आप लोग जरूर से जरूर देखें प्यारे बच्चों। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों को हम लोगों ने डिस्कस किया था और अभी जो अभिव्यक्ति और माध्यम से 50 प्रश्नों को डिस्कस करेंगे बच्चों, इस टॉपिक से आपका 10 प्रश्न हमेशा आता है और इस बार भी आपका 10 प्रश्न आने की संभावना है और मॉडल पेपर में भी 10 प्रश्न आया हुआ है सभी मॉडल पेपर में, ठीक है ना। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। पहला प्रश्न बच्चों, संचार शब्द की उत्पत्ति चर धातु से हुई है, जिसका अर्थ क्या है? चलना, एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी दोनों, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना। तो आपसे पूछा जाए कि संचार शब्द की उत्पत्ति किस धातु से हुई है, तो चर धातु से हुई है। इसी में आपका दो प्रश्न दिया हुआ है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न आपका, निम्न में से कौन एक प्रसिद्ध संचार शास्त्री थे? तो इनमें से कौन एक प्रसिद्ध संचार शास्त्री है प्यारे बच्चों? विल्बर श्रेम। विल्बर श्रेम आपका प्रसिद्ध संचार शास्त्री है, ठीक है। देखिए लाइव क्लास नहीं करवा रहे, इसका कारण ये है कि आपको 15 मिनट से 20 मिनट में आपको मैं 50 प्रश्न करवा दे रहा हूं और लाइव में सिर्फ आपका टाइम एक घंटा बर्बाद हो जाता है, ठीक है ना। तो देखिए उसके बाद देखिए तीसरा प्रश्न है, आलेख एक विधा है, गद्य लेखन का, पद्य लेखन का, लघु लेखन का और रिपोर्ट तैजन तर्ज लेखन का। तो ये किसका विधा है प्यारे बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये एक गद्य लेखन का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न बच्चों, फिल्म जनसंचार के माध्यम के किस माध्यम के अंतर्गत आता है? तो जो आपका फिल्म है प्यारे बच्चों जन जनसंचार के किस माध्यम के अंतर्गत आता है? हम लोगों ने आपको जो इससे पहले वाला सेट करवाया है 50 क्वेश्चन, उसमें बताया था कि आपका जो रेडियो है वो श्रम श्रम श्रव्य जनसंख्या जनसंचार के माध्यम के अंतर्गत आता है। तो फिल्म किसके अंतर्गत आता है प्यारे बच्चों? दृश्य और श्रव्य दोनों के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। हम लोग देखते भी हैं और सुनते भी हैं। उसके बाद देखिए फीचर के हिंदी में कौन सा शब्द प्रयुक्त है? फीचर के लिए हिंदी में कौन सा शब्द प्रयुक्त है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रूपक। क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? रूपक, ठीक है। उसके बाद देखिए संपादकीय किसके लिए लिखा जाता है? तो किसके लिए लिखा जाता है संपादकीय?
संपादक के लिए। किसके लिए? संपादक के लिए। Option number C is right answer. उसके बाद देखिए, जनसंचार माध्यमों का प्रमुख कार्य क्या है? पहला ऑप्शन है लोगों का मार्गदर्शन करना, दूसरा ऑप्शन है मनोरंजन करना, तीसरा ऑप्शन है सूचना देना और शिक्षित करना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? Option number D is right answer. उसके बाद देखिए, भारत में प्रकाशित होने वाला पहला अखबार कौन सा था? तो कौन सा प्यारे बच्चों? बंगाल गजट था। कब प्रकाशित हुआ था? 1780 में, ठीक ना। और कौन से भाषा में था? अंग्रेजी भाषा में था और हिक्की ने प्रकाशित किया था, ठीक है। 1780 में बंगाल गजट अंग्रेजी भाषा में और हिक्की ने, ठीक है, इसे आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद देखिए, उसके बाद है प्रत्यक्ष संवाद, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। प्रत्यक्ष संवाद के बजाय किसी तकनीक या आंतरिक माध्यम के द्वारा समाज के एक विशाल वर्ग को संवाद कायम करना क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है प्यारे बच्चों? जनसंचार कहलाता है। Option number B is right answer. उसके बाद देखिए, विश्व की पहली बोलती फिल्म कौन थी? आपसे पूछा जा रहा है विश्व की, यहाँ पे भारत नहीं मार देना, भारत का आपकी पहली फिल्म क्या थी? बोलती फिल्म आलम आरा था। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की पहली बोलती फिल्म क्या थी? आलम आरा था प्यारे बच्चों। और पहली मूक फिल्म क्या थी? राजा हरिश्चंद्र, जिसमें सिर्फ दिखाया जाता, कुछ बोला नहीं जाता था, ठीक है ना। तो राजा हरिश्चंद्र पहली मूक फिल्म थी। बोलती सॉरी बोलती फिल्म आपका क्या थी? आलम आरा। और विश्व की पहली फिल्म क्या थी? देखिए यहाँ पे आपको इसमें से लग जा रहा है, ये तो आपका भारतीय नाम सूझ रहा है, ठीक ना। विश्व में तो कोई दूसरा नाम सूझेगा जो आपको मतलब समझ भी नहीं आएगा, नाम अलग टाइप से। तो द और arrival of train, the arrival of train विश्व की पहली फिल्म थी, ठीक है ना। तो option number C is right answer. उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। संचार प्रक्रिया में आने वाली बाधाओं को क्या कहा जाता है? तो संचार प्रक्रिया में आने वाली बाधाओं को क्या कहा जाता है? शोर या नॉइज कहा जाता है। Option number D is right answer. उसके बाद देखिए, संचार का सबसे आधुनिक प्रकार है, तो अंतर्व्यक्ति संचार, मौखिक संचार, जनसंचार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? जनसंचार संचार का सबसे आधुनिक प्रकार है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। संचार की प्रक्रिया को अंजाम देने में मदद करने वाले तरीके को क्या कहलाते हैं? तो क्या कहलाते हैं प्यारे बच्चों? इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option number B is, option number B is right answer, संचार माध्यम कहलाएगा। उसके बाद देखिए, निम्न में से कौन जनसंचार का माध्यम का एक परिचलित रूप नहीं है? तो देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे पूछा है नहीं है, तो ऐसे ही बच्चे में प्रश्न पूछ जाते हैं। यहाँ पे जो नहीं दिया हुआ छोटा सा वर्ड है उसी से फंसा देता है आपको, और आप लोग जिससे सोचिएगा है तो आप लोग रेडियो फटाक दूर मारिएगा, ठीक है ना। जनसंचार का माध्यम तो रेडियो है, टेलीविजन भी है, इंटरनेट भी है, तो आप लोग रेडियो तुरंत मारिएगा ऑप्शन नंबर ये। लेकिन यहाँ पे नहीं दिया हुआ है तो पढ़ लेना है आपको, ठीक है ना, बार बार मैं बता रहा हूँ। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टेलीग्राम। ये टेलीग्राम आपका जनसंचार का प्रचलित माध्यम नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखिए, बंगाल गजट के संपादक का नाम क्या था? किसने बंगाल गजट को प्रकाशित किया था बच्चों? जेम्स अगस्टस हिक्की, ठीक है। कब किया था? 1780 में, अंग्रेजी भाषा था, ठीक है। उसके बाद देखिए, हिंदी के प्रथम साप्ताहिक पत्र उदंत मार्तंड के संस्थापक कौन थे? तो कौन थे प्यारे बच्चों? जुगल किशोर शुक्ल। कौन थे? जुगल किशोर शुक्ल उदंत मार्तंड के संपादक थे। उसके बाद देखिए, ऑल इंडिया रेडियो की विधिवत स्थापना कब हुआ था? तो कब हुआ था प्यारे बच्चों? 1936 में। कब हुआ था? 1936 में हुआ था दिल्ली में, ठीक है। उसके बाद देखिए, किस फिल्म को भारत में बनी पहली समांतर सिनेमा यानी कला फिल्म मानी जाती है? तो किस फिल्म को मानी जाती है प्यारे बच्चों? पथेर पंचाली, जो बंगाली फिल्म है, ठीक है ना, पथेर पंचाली को माना जाता है। उसके बाद देखिए, निम्न में से कौन फीचर का एक प्रकार नहीं है? तो व्यक्तिगत फीचर नहीं है सो पूछा है, ठीक है ना, व्यक्तिगत फीचर, जीवन शैली फीचर, यात्रा फीचर और संपादक फीचर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों संपादक फीचर नहीं है। उसके बाद देखिए 18 नंबर आपका अठा सॉरी 20 नंबर का प्रश्न हो जाएगा, संपादकीय पृष्ठ की समसामयिक घटनाओं पर आधारित छपे लेख को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा संपादकीय कहा जाता है। क्लियर है? उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है बच्चों, निम्न में से कौन संचार का एक प्रकार नहीं है? देखिए प्यारे बच्चों, जितना भी प्रश्न आ रहा है नहीं है नहीं है, तो इसको आप लोग हल्के में मत लीजिएगा, क्वेश्चन को ध्यान से वहां पे पढ़ना है। उसके बाद एक बार ऑप्शन को पढ़िए, जो दिमाग में आंसर आ रहा है उसे टिक कीजिए, जो नहीं जानते हैं उसे छोड़ देना है, मतलब लास्ट में टिक करना है, ठीक है ना, नहीं तो क्वेश्चन एक भी आपको वहां पे नहीं छोड़ना है, पहले बता देते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? संपादन, ठीक है, option number C is right answer. उसके बाद देखिए, संचार का सबसे बुनियादी रूप है, तो सबसे बुनियादी बुनियादी रूप क्या है प्यारे बच्चों? अंतःवैयक्तिक संचार। क्या है? अंतःवैयक्तिक संचार सबसे बुनियादी रूप है। उसके बाद देखिए, जनसंचार का प्रमुख कार्य क्या है? सूचना देना, शिक्षित करना, मनोरंजन करना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी आपका जनसंचार के प्रमुख कार्य हैं। देखिएगा बच्चों, जहां पे आपको डी ऑप्शन नंबर डी में देखिएगा ये सभी, या तो ए और बी दोनों इस प्रकार का ऑप्शन दिखे, तो अधिकतर केस में 90% केस में क्या होता है बच्चों, ये वही आपका जो ये सभी आंसर होते हैं, ठीक है ना। तो अंदाजे भी मारिएगा नहीं, ये सभी मारिएगा, ठीक है। पांच क्वेश्चन अगर आपका आता है उसमें से चार क्वेश्चन वही ये सभी वाला रहता है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, जनसंचार का सर्वाधिक लोकप्रिय माध्यम किसे माना जाता है? तो सर्वाधिक लोकप्रिय माध्यम किसे माना जाता है? इंटरनेट का, ठीक है, ये सारा इंटरनेट के अंतर्गत आता है, प्रिंटिंग मीडिया, टेलीविजन, आपका रेडियो, इंटरनेट के अंतर्गत, तो इंटरनेट को माना जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए, भारत में सर्वप्रथम अखबार कब छपा था? मैंने आपको बताया बंगाल गजट 1780 में, ठीक है। उसके बाद देखिए, भारत की पहली मूक फिल्म का श्रेय किसे दिया जाता है? तो मूक फिल्म आपका क्या था? कमेंट करेंगे, अभी कुछ देर पहले मैंने आपको बताया हुआ है, याद नहीं रहेगा तो जाइएगा। ठीक, तो किसे श्रेय दिया जाता है? दादा साहेब फाल्के। देखिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार भी दिया जाता है, ठीक है ना, सिनेमा में दिया जाता है ना, सबसे सर्वोच्च फिल्म पुरस्कार है आपका।
उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, छापा खाना से संबंधित निम्न में कौन सा सही जोड़ा है? तो देखिए प्यारे बच्चों, पुर्तगालियों ने गुटेनबर्ग में आपका आविष्कार किया था, पुर्तगाली थे ना, पुर्तगालियों ने ही भारत में आपका छापा खाना का लाया था प्यारे बच्चों। तो पंद्रह सौ छप्पन गोवा, पुर्तगाली कहाँ पे आए थे? गोवा में थे ना। उसके बाद देखिए फीचर से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? फीचर लेखन का एक तय ढांचा या फार्मूला होता है। ये कथन आपका जो है प्यारे बच्चों ये सही नहीं है, बाकी ये सब सारा आपका सही है, ठीक है ना। मैं आपको रिवीजन करवा रहा हूँ, ठीक है, ज्यादा डिटेल में बताएंगे टाइम तो है नहीं, चार पांच घंटा आपके पास मात्र टाइम है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, निम्न में से किसे समाचार पत्र की आवाज माना जाता है? तो किसे आवाज माना जाता है प्यारे बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा संपादकीय। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, संपादकीय को आवाज माना जाता है। उसके बाद देखिए आलेख लिखते समय किस बातों को ध्यान में रखना चाहिए? तो संबंधित विषय से जुड़े आंकड़ों व उदाहरणों का संग्रह हो, संग्रह हो, लेखन के पूर्व विषय वस्तु का विश्लेषण कर लिया गया हो। तो इसका राइट आंसर ये दोनों हो जाएगा प्यारे बच्चों, यानी कि ए और B, option number C is right answer, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। निम्न में से कौन संचार प्रक्रिया का एक तत्व नहीं है? फिर से नहीं है वाला आ गया है। तो देखिए ये स्रोत संचारक, संदेश प्राप्त प्राप्तकर्ता या रिसीवर, ये आपका एक तत्व है, ठीक है ना, किसके संचार प्रक्रिया का। ये संपादन जो देख रहे हैं ये आपका संचार प्रक्रिया का तत्व नहीं है बच्चों। उसके बाद देखिए कक्षा में होने वाली चर्चा या विचार विमर्श किस प्रकार की संचार है? समूह संचार है, जन संचार है, सांकेतिक संचार है या मौखिक संचार है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समूह संचार बच्चों। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन जन संचार का एक प्रमुख कार्य नहीं है? तो प्रमुख कार्य नहीं है प्यारे बच्चों, इसका राइट आंसर हो जाएगा संपादन करना प्रमुख कार्य नहीं है। उसके बाद देखिए भारत में प्रकाशित होने वाले प्रथम अखबार बंगाल गजट का प्रकाशन कब किया गया था? तो 1780 में किया गया था, मैंने आपको पहले भी बताया है। उसके बाद देखिए भारत में छपने वाली प्रथम हिंदी अखबार का क्या नाम था? तो देखिए प्यारे बच्चों, जो आप लोग बंगाल गजट वो भारत में छपने वाली प्रथम अखबार था, लेकिन वह अंग्रेजी भाषा में छपा था। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है हिंदी अखबार का नाम क्या था, तो हिंदी अखबार का नाम क्या था? उदंत मार्तंड। क्या था? उदंत मार्तंड था प्यारे बच्चों, क्लियर है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, दूरदर्शन के कार्यक्रमों की गुणवत्ता में सुधार के लिए इंदिरा गांधी ने किस वर्ष प्रोफेसर पीसी जोशी को की अध्यक्षता में एक समिति गठित की थी? तो कब किया था प्यारे बच्चों? 1980 में। कब? 1980 में किया था। उसके बाद देखिए 15 नंबर का आपका प्रश्न है बच्चों, इस 15 नंबर पे मत जाइएगा, ठीक है, नंबर पे आपको नहीं जाना है, आपको जो मैं बता रहा हूं उसमें क्वेश्चन को आपको देखना है, सिर्फ नंबर पे नहीं जाना है। निम्न में से कौन सा कथन प्रिंटिंग मीडिया की विशेषता प्रकट करता है? तो ये जो आप जहां पे ये सभी देखेंगे, ठीक है, जहां पे आप ये सभी देखेंगे बच्चों वहां पे आपको ये सभी टिक कर देना है, ठीक है। 90% केस में ऐसा ही ये सभी आंसर आपका होता है। तो ये सभी जो आप लोग देख रहे हैं प्यारे बच्चों, इन्हें सुरक्षित रखकर संदर्भ तरह की इस्तेमाल किया जा सकता है। जो आप देख रहे हैं इसका right answer option number D हो जाएगा, आपको इसको पढ़ लेना है।
उसके बाद देखिए, उसके बाद है बस्ते का, बस्ते का बढ़ता बोझ किस प्रकार का फीचर है? तो यह किस प्रकार का फीचर है प्यारे बच्चों? जीवन शैली फीचर है, ठीक है। उसके बाद देखिए, निम्न में से कौन कार्य संपादक, ये कार्य संपादक नहीं है? तो कौन कार्य संपादक नहीं है प्यारे बच्चों? तो इसका राइट, राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C is right answer, क्षेत्र से खबरें इकट्ठा करना कार्य संपादक का कार्य नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न बच्चों, निम्न में से कौन अच्छे आलेख की प्रमुख विशेषता है? तो आलेख की श्रृंखलाबद्धता होना जरूरी है, आलेख की भाषा व सरल रोचक होनी चाहिए, विरोधाभासी कथन व दोहराव से बचना चाहिए। तो ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। रेडियो जनसंचार का कौन सा माध्यम है? तो देखिए प्यारे बच्चों, इससे पहले जो मैंने टॉप 50 क्वेश्चन करवाया था उसमें पांच माध्यम और अभिव्यक्ति का क्वेश्चन करवाया था, उसमें आपका जो 46 नंबर का क्वेश्चन था यही था, ठीक है ना। तो देखिए कब ये कौन सा है? श्रव्य, ठीक है, पहले भी आपको मैंने बताया श्रव्य माध्यम है, ठीक है। उसके बाद देखिए पत्रकारिता दिवस कब मनाया जाता है? वीवीआई क्वेश्चन है, ठीक है, आ सकता है। 30 मई को। कब मनाया जाता है? 30 मई को। उसके बाद देखिए लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है। उसके बाद देखिए पत्रकार किस प्रकार के होते हैं? तो पूर्णकालीन पत्रकार होते हैं, दीर्घकालीन पत्रकार होते हैं, अंशकालीन पत्रकार होते हैं। तो ये तीनों प्रकार के पत्रकार होते हैं प्यारे बच्चों। इसका right answer option number D उपयुक्त सभी हो जाएंगे। छापे खाने का आविष्कार किसने किया था? तो किसने किया था? गुटेनबर्ग ने किया था। Option number B is right answer. उसके बाद देखिए झारखंड का प्रमुख समाचार पत्र है द हिंदुस्तान, प्रभात खबर, दैनिक जागरण। तो सारा तो न्यूज मैंने सभी से न्यूज तो हम लोग रोज डेली बताते हैं आपको, तो ये सभी आपका प्रमुख पत्र, पत्र समाचार पत्र है प्यारे बच्चों। Option number D is right answer. हर जगह आपको यहाँ पे डी डी लगा देना है, जहां पे आपको इनमें से सभी दिखे वहां पे टिक कर देना है, ठीक है, टिक नहीं गोल घेरना है वहां पे एमआर शीट में। उसके बाद देखिए संचार प्रक्रिया में प्राप्त होने प्रतिक्रिया को क्या कहते हैं? संचार प्रक्रिया में प्राप्तकर्ता को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? फीड फॉरवर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? फीड फॉरवर्ड कहते हैं। उसके बाद देखिए प्राप्त संदेश का कूटवाचन कौन करता है? तो कौन करता है प्यारे बच्चों? प्राप्तकर्ता करता है। कौन करता है? प्राप्तकर्ता करता है। उसके बाद देखिए पाक्षिक पत्रिका का प्रकाशन कितने दिनों में होता है? पाक्षिक मतलब होता है पंद्रह, साप्ताहिक मतलब होता है सात, मासिक मतलब होता है तीस, ठीक ना। तो यहाँ पे पाक्षिक है तो पाक्षिक पंद्रह, साप्ताहिक सात और प्रत्येक दिन आपका होता है दैनिक, ठीक है ना, तीस दिन होता है मासिक, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न पर हम लोग आते हैं, मुद्रण का आरंभ किस देश से हुआ था? मुद्रण का आरंभ किस देश से हुआ था? तो किस देश से हुआ था प्यारे बच्चों? चीन से हुआ था। तो यहाँ पे मैंने टोटल 50 क्वेश्चन आपको बताए हैं प्यारे बच्चों, और ये अभिव्यक्ति एवं माध्यम से 10 प्रश्न आते हैं, तो यहाँ से बहुत ही ज्यादा आपका 10 में से 8-7 प्रश्न तो आ ही जाएंगे, ये उम्मीद करता हूं, ठीक है ना। तो जितना भी प्रश्न है प्यारे बच्चों, 50 क्वेश्चन मैंने करवाया है, तो यहीं से आपके ज्यादा आने की संभावना है, तो आपका रिवीजन भी हो गया होगा प्यारे बच्चों। तो अच्छा, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके एक बार दोस्तों में शेयर जरूर करेंगे, ठीक है। और सुनिए सुनिए, ध्यान दीजिए जरा सा सुनिए क्या होता है। अभी मैं आपको दूंगा एक नोट्स दूंगा, ठीक है, अभिव्यक्ति एवं माध्यम का, जिसमें टॉप 100 क्वेश्चन है। वो सौ हजार लिख दिया क्या, सौ, ठीक है, सौ क्वेश्चन है, ठीक है ना। सौ क्वेश्चन का नोट्स मैं टेलीग्राम ग्रुप में दूंगा, ठीक है, तो उसको आप लोग देख लीजिएगा, फोटो खींच कर मैं भेज दे रहा हूँ एक किताब का, ठीक है, तो उसको आप लोग जरूर पढ़िएगा प्यारे बच्चों। वो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसे आप लोग जरूर पढ़िएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।